जल्दी से एक पेज ले लीजिए, जल्दी से, जल्दी ले लो। अब क्या करना है, आपको इसे रोल करना है, आपको इसे रोल करना है कुछ इस कलर से। एक ट्यूब के फॉर्म में इसे रोल कर लीजिए और अब इस ट्यूब से आप जहां पर भी आपके रूम में बल्ब लगा हुआ है, जो भी light सोर्स है, उसे देखिए। जैसे कि मैं देख रहा हूं, ये देखो, मैं पहले आप लोगों को देख रहा हूं और फिर मैं देख रहा हूं light सोर्स को, तो मुझे इस ट्यूब में से वो light सोर्स बहुत ही इजीली दिखाई दे रहा है, आप लोगों को भी दिखाई दे रहा होगा। जरा ध्यान से देखिए, ये एक ऑब्जेक्ट है। अगर मैं इस ऑब्जेक्ट को अपने सामने रख रहा हूं तो क्या मुझे इस ऑब्जेक्ट के दूसरी साइड चीजें दिख रही हैं? मुझे बिल्कुल भी नहीं दिख रही है। यहाँ पर मेरा हाथ है, ये मुझे दिखाई नहीं दे रहा है।
हेलो चैम्प्स, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं हूं आलोक चौबे, स्वागत करता हूं मैं आप सभी का आपके अपने प्यारे से चैनल PW little champs पर। तो चैम्प्स, कैसे हैं आप सभी लोग? सब लोग बढ़िया होंगे आई थिंक, मस्ती कर रहे होंगे, पढ़ाई चल रही होगी अच्छी और इंजॉय तो कर ही रहे होंगे। तो आज एक बार मैं आ चुका हूं आप लोगों के सामने फिर से, और आज हम लोग फिजिक्स का नेक्स्ट चैप्टर जिसका नाम है light, shadow and reflection, इस चैप्टर को हम बड़े ही मजेदार तरीके से पढ़ने वाले हैं, समझने वाले हैं और सीखने वाले हैं। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं इस क्लास को। पर उससे पहले एक छोटी सी, बहुत छोटी सी प्यारी सी रिक्वेस्ट है आप सभी लोगों से। पूरा कंसंट्रेशन, पूरा फोकस कहां होना चाहिए? आपकी स्क्रीन के ऊपर। मैं जो कह रहा हूं मेरी बातों को ध्यान से सुनना है और समझना है। और हां, कॉपी पेन लेके बैठ जाइए, कुछ भी इंपॉर्टेंट लगता है तो नोट डाउन करते रहिएगा और बाकी का आपको ये जो नोट्स है ये तो मिल ही जाएगा। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। उससे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि हम किन-किन टॉपिक्स को कवर करेंगे। तो ये होने वाले हैं हमारे आज के टॉपिक्स, और ऐसा नहीं है कि बस यही टॉपिक होंगे, अरे ये तो बस कुछ चीजें लिखी हैं, इसके अलावा बहुत सारे टॉपिक्स होंगे, बहुत सारी मस्ती होगी, वो तो मैंने लिखी ही नहीं है पर वो होगी। तो हम लोग बात करने वाले हैं थ्री टाइप्स ऑफ ऑब्जेक्ट, हम लोग बात करने वाले हैं shadow, pin hole camera, mirrors and reflection के बारे में हम बात करने वाले हैं। अच्छा चलिए ये सारी चीजें हम लोग बाद में देखेंगे। अब मैं आप लोगों से एक नॉर्मल क्वेश्चन पूछता हूं कि मान लीजिए, मानना क्या है, अरे सुबह उठना ही पड़ता है, सुबह सुबह स्कूल, मम्मी बोलती है स्कूल जाने के लिए, तो हम लोग सुबह उठ रहे हैं स्कूल जाने के लिए, हम लोग उठ रहे हैं तो हम अपने आसपास बहुत सारी चीजों को देख रहे हैं। हम लोग वॉल को देख रहे हैं, बेड को देख रहे हैं, चेयर को देख रहे हैं, फैन को देख रहे हैं। इसके अलावा जैसे ही हम घर से बाहर निकलते हैं तो हमें बस दिखाई देती है, बिल्डिंग्स दिखाई देती हैं, पेड़ दिखाई देते हैं, हमें अपना स्कूल दिखाई देता है, हमें अपने प्यारे प्यारे से बहुत सारे इतने सारे दोस्त दिखाई देते हैं, हमें टीचर दिखाई देते हैं, यानी हमें बहुत सारी चीजें दिखाई देती हैं पूरे दिन भर में। अगर मैं कहूं कि आप लोग को मैं एक किसी अंधेरे कमरे में भेज दूं जहां पर बहुत डार्कनेस है, सिर्फ ब्लैक ब्लैक, पूरा ब्लैक है, बहुत डार्कनेस है, तो क्या आप लोग उस अंधेरे कमरे में भी कुछ देख पाएंगे, किसी चीज को देख पाएंगे? आप लोग कहेंगे नहीं।
अच्छा, मैं आप लोगों को वहां पर एक कैंडल दे दूं और मैच बॉक्स दे दूं तो आप क्या करेंगे? कैंडल से मैच बॉक्स को जलाएंगे और अब आप उस अंधेरे कमरे में जब कैंडल को लेके घूमेंगे तो आप वहां पर रखी हुई चीजों को देख पाएंगे। ऐसा क्यों हो रहा है? अच्छा, क्या रात के समय भी हम मोस्ट ऑफ द चीजों को जो दिन में जितने अच्छे तरीके से देख पाते हैं, क्या रात के समय में भी हम उन चीजों को उतने ही अच्छे तरीके से देख पाते हैं? आप लोग कहेंगे नहीं, ऐसा तो नहीं होता है। तो फिर आखिर ऐसा क्यों हो रहा है कि दिन के समय हम बहुत सारी चीजों को देख पा रहे हैं और एक अंधेरे कमरे में जब हमें ले जाया जाता है तो हम वहां पर चीजों को नहीं देख पाते हैं? आखिर ऐसा क्या है? तो इसके पीछे का जो रीजन है बच्चा लोग, वो है light. यानी अगर light नहीं होगी तो आप चीजों को नहीं देख पाएंगे। अभी आप लोग मुझे सिर्फ और सिर्फ light की वजह से देख पा रहे हैं। यानी क्या हो रहा है, यहां पर light लगी है, light लगी है, बहुत सारी इस रूम में light है। वो light क्या हो रही है, आ रही है मेरी बॉडी पर, मेरे फेस पर, और मेरी बॉडी क्या कर रही है, उस light को रिफ्लेक्ट कर रही है आपकी तरफ। यानी यहां से light आई, उसको मेरी बॉडी ने रिफ्लेक्ट किया और वो light जब आप लोगों की आंखों तक पहुंची तभी आप लोग मुझे देख पा रहे हैं। अरे बहुत सिंपल सा एग्जांपल है, हम लोग मिरर में जब भी देखते हैं, जब भी घूमने जाना होता है, अच्छे से तैयार होना होता है, तो क्या करते हैं, मिरर के सामने खड़े हो जाते हैं और मस्त अपने फेस को देखते रहते हैं, ऐसे ऐसे करते रहते हैं। क्या होता है मिरर में? अरे मिरर में हमारे फेस पर जो light आती है वो light मिरर पर जाती है और वहां से रिफ्लेक्ट होके वापस हमें दिखाई देती है। अब अगर मैं कहूं कि एक अंधेरे कमरे में आप मिरर के सामने जाके खड़े हो जाइए तो क्या आप अपने चेहरे को देख पाएंगे मिरर में? नहीं देख पाएंगे। तो सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज होती है किसी भी चीज को देखने के लिए वो है light. विदाउट light हम किसी भी चीज को देख नहीं सकते हैं। और light क्या होता है? तो light एक एनर्जी का फॉर्म है, जैसे हीट एनर्जी है, जैसे इलेक्ट्रिकल एनर्जी है। अब हीट एनर्जी, अरे वही एनर्जी जिसका इस्तेमाल करके मम्मी हमारे लिए टेस्टी टेस्टी सा खाना बनाती हैं। इलेक्ट्रिकल एनर्जी जिसकी हेल्प से हम फैन चलाते हैं, जिसकी हेल्प से हम फोन चार्ज करते हैं, जिसकी हेल्प से हम लैपटॉप चार्ज करते हैं, जिसकी हेल्प से बल्ब जलता है और उस बल्ब में से भी light आती है और उसी light के नीचे बैठ के हम चीजों को देख पाते हैं, हम पढ़ पाते हैं। तो वही होता है बच्चा लोग light. सिंपल सी बात समझ में आ गया आपको light क्या होता है? तो light is a form of energy that help us to see other object, यानी बिना light के हम किसी भी चीज को नहीं देख पाएंगे। अब light भी जो आ रही है वो हम क्या करते हैं, उस light के आने पर हम चीजों को दो टाइप्स में बांट सकते हैं। एक होते हैं ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट और एक होते हैं नॉन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट। बहुत सिंपल सी चीज है। अच्छा, आप लोगों ने देखा होगा फैन आपको क्यों दिखाई देता है? क्योंकि हमारे घर में जो बल्ब लगा है उस बल्ब से जो light आती है फैन पर और फिर वहां से light रिफ्लेक्ट होकर जब हमारी आंखों तक आती है तब हम उस फैन को देख पा रहे हैं।
पर बल्ब क्या कर रहा है? हमारे घरों में बल्ब का काम क्या होता है? तो हमारे घरों में बल्ब का काम होता है light को बिखेरना, light को फैला देना। यानी बल्ब खुद light एमिट कर रहा है, बट फैन नहीं कर रहा है, मैं नहीं कर रहा हूं, चेयर नहीं कर रही है, बेड नहीं कर रहा है। तो वो सारे ऑब्जेक्ट जिनके पास खुद की light होती है और वो अपनी light को एमिट करते हैं, उन सारे ऑब्जेक्ट को कहा जाता है ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट, जैसे बल्ब। अच्छा, आप लोगों को रात के समय आसमान में सबसे चमकीली चीज कौन सी दिखाई देती है? आप कहेंगे बहुत सिंपल है, रात के समय हमें आसमान में सबसे चमकीली चीज दिखाई देती है मून। अच्छा, मून क्यों दिखाई देता है? क्योंकि मून की खुद की light नहीं होती है, फिर भी दिखाई दे रहा है कि क्योंकि सन से जो light आती है मून पर, वो म-, light रिफ्लेक्ट होके हमारी आंखों तक आती है और इसी वजह से हम मून को देख पाते हैं। तो मून भी एक ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट नहीं है बच्चा लोग, वो एक नॉन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट है। तो समझ में आया आपको, वो सारे ऑब्जेक्ट जिनकी खुद की light होती है और वो अपनी light को एमिट करते हैं, उन्हें कहा जाता है ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट। एग्जांपल में sun, star and torch. Torch का इस्तेमाल हम क्यों करते हैं? क्योंकि अंधेरे में जब भी घर पे light चली जाती है हम टॉर्च का इस्तेमाल करते हैं और टॉर्च जलती है तो टॉर्च में से फ्लैश light जाती है और वो light जहां पर भी जाएगी वहां पर रखी हुई चीज को हम आसानी से देख पाते हैं। तो वो टॉर्च भी क्या कर रहा है, खुद की light को एमिट कर रहा है, इस वजह से उसको हम कहते हैं ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट। वहीं दूसरी हाथ पर अगर हम बात करें दूसरे ऑब्जेक्ट जो कि light को प्रोड्यूस नहीं करते हैं, यानी object which does not emit their own light are called non luminous object. जैसे टेबल, चेयर, आप, मैं, हम लोग light को एमिट नहीं करते हैं क्योंकि हम नॉन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट हैं। समझ में आ गया प्यारे प्यारे नन्हे मुन्ने बच्चा लोग? चैंप्स, आप लोगों को समझ में आ गई बातें? आई थिंक समझ में आ गई होंगी। तो चलिए फिर आगे बढ़ते हैं और मैं आप लोगों को कुछ light सोर्सेज के बारे में बताता हूं। light सोर्सेज मतलब ऐसे ऑब्जेक्ट जो कि light एमिट करते हैं और उनकी हेल्प से हम दूसरे ऑब्जेक्ट्स को देख पाते हैं। क्या होते हैं वो light सोर्सेज, देखिएगा एक एक करके। जैसे कि फायर, जहां पर भी आग जलती है तो वहां पर रोशनी होती है, यानी वहां पर आसपास चीजों को हम देख पाते हैं। आप लोगों ने देखा होगा एंशिएंट टाइम में जब इलेक्ट्रिसिटी की डिस्कवरी नहीं हुआ, हुई थी, तब उस समय लोग क्या करते थे, मसाल का इस्तेमाल करते थे, यानी एक लकड़ी होती थी उसके ऊपर आग जलती रहती थी और उससे लेके वो रात को ट्रैवल करते थे, रात को चीजों को देखते थे। इसके अलावा आप लोगों को पता है बहुत ही कॉमन टॉर्च, लैंप, उसके बाद लैपटॉप। आप लोगों ने देखा होगा लैपटॉप, जब हम लैपटॉप पर काम करते हैं तो उसकी भी ब्राइटनेस होती है, उसमें से भी light एमिट होती है। उसके अलावा टेलीविजन में भी होती है और light बल्ब का तो इस्तेमाल ही किया जाता है light के एमिशन के लिए और उसकी हेल्प से हम चीजों को देख पाते हैं। अब यहां पर ये तो हमने बात कर ली light सोर्स की, या हम कहें ल्यूमिनस और नॉन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट की। तो चलिए अब आगे हम लोग बात करते हैं, तीन टाइप के ऑब्जेक्ट होते हैं।
हमारे आसपास बहुत सारी चीजें देखने को मिलती हैं हमें, हमें देखने को मिलता है मिरर, वॉल, इसके अलावा हमें ट्रांसपेरेंट कुछ पेपर होते हैं, एन नंबर ऑफ चीजें हमें देखने को मिलती हैं। अब अगर हम उन सारी चीजों को light के बेसिस पर अगर हम उनको क्या करें, अलग-अलग पार्ट्स में डिवाइड करें, तो तीन टाइप्स के ऑब्जेक्ट होते हैं। अब कैसे होते हैं वो ऑब्जेक्ट? तो देखिए, एक ऐसा ऑब्जेक्ट होगा जो कि अपने अंदर से light को कंप्लीटली पास होने देगा, उसे हम कहते हैं ट्रांसपेरेंट ऑब्जेक्ट। यहां पर आप देख सकते हैं एक विंडो लगी हुई है, एक ग्लास लगा हुआ है। ये क्या है? एक ग्लास है, और ये ग्लास क्या कर रहा है, अपने अंदर से light को कंप्लीटली पास होने दे रहा है। इसी वजह से आप इस ग्लास, इस विंडो के दूसरी साइड जो चीजें हैं उनको इजीली देख सकते हैं, क्योंकि ये रहा बच्चा लोग एक विंडो, और यहां से जो भी ऑब्जेक्ट है उसकी light पूरा कंप्लीट मेरी आंखों तक आ रही है, इसी वजह से मैं उस चीज को प्रॉपरली देख पा रहा हूं। तो पहला ऑब्जेक्ट जो होता है वो होता है ट्रांसपेरेंट, जो कि light को अपने अंदर से कंप्लीटली पास होने देता है। अब कुछ ऐसे ऑब्जेक्ट भी होते हैं जो कि light को अपने अंदर से कंप्लीटली तो नहीं बट पार्शियली पास होने देते हैं, यानी उनके अंदर से बहुत कम light पास होती है और इसी वजह से हम ऑब्जेक्ट को प्रॉपरली नहीं देख पाते हैं, सिर्फ कुछ हिस्सा देख पाते हैं, और ऐसे ऑब्जेक्ट को कहा जाता है ट्रांसल्यूसेंट। ट्रांसल्यूसेंट ऑब्जेक्ट देखिए यहां पर आपको ऑब्जेक्ट दिख तो रहा है बट बहुत ही कम दिख रहा है, बहुत आ, हल्का दिख रहा है, क्योंकि ये बहुत कम पार्शियल light को अलाउ कर रहा है। ये कंप्लीट light को अलाउ कर रहा है अपने अंदर से पास होने के लिए, और ये क्या कर रहा है, पार्शियली अलाउ कर रहा है, बहुत ही छोटा पोर्शन, बहुत ही कम पोर्शन अलाउ कर रहा है light का, और इसी वजह से, इसी वजह से हमें ये जो ऑब्जेक्ट है वो पूरी तरीके से नहीं दिख रहा है, कुछ धुंधला धुंधला सा दिख रहा है। इसके अलावा एक और ऑब्जेक्ट होते हैं थर्ड टाइप के, जो कि light को कंप्लीटली ब्लॉक कर देते हैं, यानी अगर उन पर light इंसिडेंट होती है तो वो light वहीं पर रुक जाती है, वो उसको पार नहीं कर पाती है, और ऐसे ऑब्जेक्ट्स को कहा जाता है ओपेक, यानी ये completely block the light, completely block the light, ये light को कंप्लीटली ब्लॉक कर देते हैं, और इसी वजह से हम इनके पार यानी इसके दूसरे साइड जो चीजें रखी होंगी उनको हम नहीं देख पाएंगे। ठीक है, चलिए अब मैं आप लोगों को कुछ एग्जाम्पल से समझा देता हूं, अगर मेरे पास रखी हुई चीजें हैं तो। देखिए जरा ध्यान से देखिए, ये एक ऑब्जेक्ट है। अगर मैं इस ऑब्जेक्ट को अपने सामने रख रहा हूं तो क्या मुझे इस ऑब्जेक्ट के दूसरी साइड चीजें दिख रही हैं? मुझे बिल्कुल भी नहीं दिख रही हैं। यहां पर मेरा हाथ है, ये मुझे दिखाई नहीं दे रहा है। इसका मतलब ये ऑब्जेक्ट कैसा है? ये ऑब्जेक्ट ओपेक है, ये अपने अंदर से चीजों को पास नहीं होने दे रहा है। ठीक है, अब अगर मैं बात करूं इस पेपर की, तो ये पेपर भी क्या है? ये पेपर भी मुझे दूसरी साइड चीजों को दिखाई नहीं देने दे रहा है, तो ये भी क्या है? ये ओपेक है। अब उसकी जगह अगर मैं बात करूं इस अम्ब्रेला की। ये अम्ब्रेला देखिए, ये क्या हो रहा है, ये मुझे हल्का हल्का बाहर की चीजें को दिखाई दे रहा है। देखिए यहाँ पर मेरा हाथ है वो मुझे दिखाई दे रहा है, क्योंकि ये जो अम्ब्रेला है ये कैसा है, ये ट्रांसल्यूसेंट है, तो ये बहुत ही कम light को अलाउ कर रहा है पास होने के लिए, और इसी वजह से मेरा हैंड बहुत हल्का हल्का सा दिखाई दे रहा था। और ट्रांसपेरेंट चीजें तो आप लोगों ने देखी ही होंगी, ठीक है। अब अगर हम बात करें इनके डेफिनेशन की, तो क्या होती है इनकी डेफिनेशन, चलिए वो भी आप लोगों को मैं बता देता हूँ एक एक करके। सबसे पहले हम बात करते हैं ओपेक। ओपेक का मतलब क्या होता है, यानी when the light will not pass through an object, यानी जब light बिल्कुल भी पास ना हो किसी ऑब्जेक्ट से तो उस ऑब्जेक्ट को कहा जाता है ओपेक। फिर हम बात करते हैं दूसरे ऑब्जेक्ट की जो कि ट्रांसल्यूसेंट, यानी when an object allow some light, बहुत थोड़ी सी light को अलाउ करता है अपने अंदर से पास होने के लिए, तो उस ऑब्जेक्ट को हम कहते हैं ट्रांसल्यूसेंट। और ट्रांसपेरेंट मतलब light passes through an object, जब कभी भी light किसी ऑब्जेक्ट से पास हो जाएगी तो उसको हम कहेंगे ट्रांसपेरेंट। अब ये तीनों ऑब्जेक्ट आप लोगों को समझ में आ गए होंगे। आप लोगों को क्या करना है मैं लास्ट में बताऊँगा। आप लोगों के लिए आज मेरे पास कुछ होमवर्क भी है, तो आप लोगों को वो सारी चीजें कलेक्ट करनी है एंड then मुझे बताना है। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं और अब मैं आप लोगों से कुछ नन्हे मुन्ने से प्यारे प्यारे से सवाल पूछता हूँ। मैंने आप लोगों को बता दिया ट्रांसपेरेंट, ट्रांसल्यूसेंट एंड ओपेक क्या होता है। तो अब मैं आप लोगों से कुछ सवाल पूछ रहा हूँ। Are the following objects opaque, translucent और ट्रांसपेरेंट? अब आपके सामने एक एक करके कुछ क्वेश्चंस आएँगे, आपको बताना है वो ऑब्जेक्ट कैसा है, ट्रांसपेरेंट, ट्रांसल्यूसेंट या ओपेक। देखिए बुक, एक बुक है, ये कैसी है, ये ट्रांसपेरेंट है, ट्रांसल्यूसेंट या ओपेक? जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए क्या होगा आंसर। नहीं पता? ये देखो, ये रहा आंसर बुक। बुक क्या करती है बच्चा लोग, अपने अंदर से light को पास नहीं होने देगी और इसी वजह से बुक एक ओपेक ऑब्जेक्ट होती है। चलिए हम दूसरे ऑब्जेक्ट की बात करते हैं। ये रहा आपका सेकंड ऑब्जेक्ट, क्या है? अ ग्लास। ग्लास क्या है जल्दी बताइए। नहीं पता? मैं बताता हूँ। ग्लास, ग्लास में हम एक साइड से दूसरे साइड चीजों को आसानी से देख सकते हैं और इसी वजह से जो ग्लास है वो एक ट्रांसपेरेंट ऑब्जेक्ट होता है, क्योंकि वो अपने अंदर से light को पास होने के लिए परमिशन दे देता है, है ना। तो ये एक ट्रांसपेरेंट ऑब्जेक्ट है। चलिए इसके अलावा हम बात करते हैं आपके थर्ड क्वेश्चन की, जो कि है ट्रेसिंग पेपर। और क्या होता है ये? तो ट्रेसिंग पेपर ये अपने अंदर से light को पार्शियली अलाउ करता है। तो आप जल्दी से आंसर बताइए ये क्या होगा, ओपेक, ट्रांसल्यूसेंट या ट्रांसपेरेंट? जल्दी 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 आंसर कीजिए, जल्दी जल्दी, ताकि मुझे पता चल जाए आप लोगों को चीजें समझ में आ रही हैं या नहीं आ रही हैं। जल्दी से बताइए। जी हाँ, बिल्कुल सही है, आंसर हो जाएगा ट्रांसल्यूसेंट, क्योंकि ये पार्शियली light को अलाउ कर रहा है। अब यहाँ तक हम लोगों ने बहुत ही आसानी से सा-, सारी चीजों को समझ लिया। हमने समझ लिया light क्या होता है, ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट क्या होता है, नॉन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट क्या होता है। और light को अपने अंदर से अलाउ करने के बेसिस पर हमने ऑब्जेक्ट्स को तीन कैटेगरी में डिवाइड कर दिया, ट्रांसपेरेंट, ट्रांसल्यूसेंट एंड ओपेक। आप क्या करते हैं, हम अगले टॉपिक की ओर बात करते हैं और वो क्या है, तो वो है बच्चा लोग शैडो। हमारे चैप्टर का सेकंड टॉपिक जो कि कहता है शैडो। बहुत सिंपल सी चीज है, आप लोगों ने देखा होगा दिन के समय जब क्या होता है, दिन के समय मैं कह रहा हूं, यानी जब सन रहता है, जब सन रहता है तो हम लोग स्कूल जाते हैं, तो हम अकेले स्कूल नहीं जाते हैं, हमारे साथ साथ हमारी परछाई जिसे हम शैडो भी कहते हैं वो भी चलती रहती है। जैसे अगर मैं मान लूं कि सन इस साइड है, सन इस साइड है, तो मेरी परछाई आगे होगी और हम दोनों साथ में चलते जाएँगे। और मैं तो छोटे में क्या करता था ना, मुझे लगता था यार ये कौन है जो मेरे साथ जा रहा है, और मैं जब भी उसे पकड़ने की कोशिश करता था वो आगे चला जाता था। जैसे मैं चल रहा हूं, पीछे सन है तो मेरा शैडो आगे है। अब मैं क्या करता था, मैं हर बार ट्राई करता था कि मैं उसके सर पे पैर रखूँ, और जैसे ही मैं पैर रखता था वो शैडो आगे चला जाता था। अब मुझे समझ में नहीं आता था कि आखिर ऐसा क्यों हो रहा है। फिर बाद में मुझे पता चला, अरे ये तो मेरा ही शैडो है, ये तो मेरा ही शैडो है, और मैं आगे बढ़ रहा हूँ तो शैडो भी आगे बढ़ जा रहा है। और इसी वजह से जब मैं पैर रखने की कोशिश करता था वो आगे चला जाता था। और आप लोगों ने भी ऐसी चीजें की होंगी। शैडो कैसे बनता है? तो जब कोई ओपेक ऑब्जेक्ट किसी light रे के रास्ते में आ जाता है तो वो light ब्लॉक हो जाती है, और ब्लॉक हो जाती है इसी वजह से उस ओपेक ऑब्जेक्ट का अपोजिट साइड में एक क्या बन जाता है, डार्क इमेज बन जाती है, जिसे शैडो कहा जाता है। जैसे अगर मैं कहूँ सामने से, अगर सामने से light आ रही है और मैं उस light के रास्ते में इस ऑब्जेक्ट को रख दूँ तो ये ऑब्जेक्ट क्या करेगा, light को ब्लॉक कर देगा, और इसी वजह से, इसी वजह से इस ऑब्जेक्ट का एक पीछे डार्क इमेज बनेगा ब्लैक कलर का, और उसी इमेज को कहा जाता है शैडो। जैसे कि आप यहाँ एग्जांपल में देख सकते हैं, एक बल्ब है, एक light सोर्स है, light सोर्स है यानी ये light को एमिट कर रहा है, एमिट कर रहा है, और पीछे हम लोगों ने एक स्क्रीन लगा रखी है, और उस स्क्रीन का काम क्या है, तो इससे बनने वाले शैडो को क्या करना, उस स्क्रीन पर प्रेजेंट करना। तो जब इस light सोर्स से light जल रही है तो ये light जा रही है, देखिए light जा रही है, बट बीच में क्या हो गया, एक ओपेक ऑब्जेक्ट आ गया जो कि है एप्पल, और एप्पल अपने अंदर से light को पास नहीं होने देगा, तो light यहाँ से, यहाँ से light चली जाएगी, ये पास हो जाएगी light, यहाँ से पास हो जाएगी, बट इस वाले पार्ट से light पास नहीं हो पाएगी। और इसी वजह से स्क्रीन पर हम देखेंगे तो इतने पार्ट की वजह से एक डार्क जोन बन जाएगा, एक डार्क जोन बन जाएगा, और उसी डार्क जोन को कहा जाएगा शैडो, उसी डार्क जोन को कहा जाता है शैडो, क्योंकि light के रास्ते को इस ओपेक ऑब्जेक्ट ने ब्लॉक कर दिया। अब देखो बच्चा लोग, शैडो बनाने के लिए हमें दो चीजें चाहिए, दो चीजें या हम कहें तीन चीजें चाहिए। तो एक क्या है, फर्स्ट light सोर्स। अगर light सोर्स ही नहीं होगा तो शैडो कैसे बनेगा? मैंने आपसे कहा क्या, मैंने आप लोगों से कहा शैडो तभी बनता है जब light के रास्ते को ब्लॉक किया जाए। तो light तो मस्ट है, तो एक तो ये होना चाहिए। दूसरा एक ओपेक ऑब्जेक्ट होना चाहिए, क्योंकि ओपेक ऑब्जेक्ट ही light के रास्ते को ब्लॉक करता है और इसी वजह से उसकी डार्क इमेज बनती है। तो एक हमें चाहिए ओपेक ऑब्जेक्ट और एक स्क्रीन चाहिए जिस पर हम उस शैडो को प्रेजेंट कर सकें। अगर मैं आप लोगों से कहूं, मैं आप लोगों से कहूं कि एक अंधेरे कमरे में, एक फुल अंधेरा कमरा है और उस अंधेरे कमरे में आप जाइए और आप अपना शैडो उस अंधेरे कमरे में बना सकते हैं क्या? तो आप क्या करेंगे, अपने दोस्त के ऊपर, अपने दोस्त के से कहेंगे कि तुम मेरे ऊपर टॉर्च से light डालो। तो आपका दोस्त आपके ऊपर टॉर्च से light डालेगा, बट आपका जो शैडो बनेगा वो दिखाई कहां पर देगा, क्योंकि कमरा तो अंधेरा है, कमरे में तो फुल अंधेरा है, तो क्या आप अपने शैडो को देख पाएंगे? तो इसीलिए हमें क्या चाहिए, एक light सोर्स, एक शैडो, शैडो बनाने के लिए क्या चाहिए, एक ओपेक और एक स्क्रीन जिस पर हम शैडो को प्रेजेंट कर सकें। Shadow are created when a source of light shines on an object but the light is blocked and does not pass through it. जब भी light ब्लॉक हो जाएगी तो शैडो बनेगा ऐसा। आप लोगों ने ये चीजें देखी हैं, आप लोगों ने शैडो बहुत अच्छे से बनाया हुआ है, ठीक है। चलिए फिर हम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं कुछ ऐसे एग्जाम्पल। अब ऐसा अक्सर हम लोग करते हैं, कब करते हैं, जब कभी भी light चली जाती है। जब कभी light चली जाती है तो बोर होते रहते हैं, क्या करते हैं, तो बोर होते रहते हैं तो हम लोग टॉर्च या फोन की फ्लैश light जला लेते हैं और अपने हैंड्स को ऐसे ऐसे करते हैं, जिसकी वजह से हमें क्या दिखता है, डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के हमें इमेजेस बनते हैं, दिखते हैं। अब कई बार क्या होता है कि जो शैडो बन रहा है उस शैडो की हेल्प से हम ये पता कर सकते हैं कि वो शैडो किस ऑब्जेक्ट का है, बट कई बार वो शैडो हमें फॉल्स इंफॉर्मेशन भी देता है। जैसे कि आप यहां पर देख सकते हैं, आपको लग रहा है एक गोट है, बट वो क्या है, एक ह्यूमन हैंड है। तो हमें कई बार कंफ्यूजन भी हो जाता है। तो ये तो बात हो गई शैडो की। अब चलिए मैं आप लोगों को light की एक बड़ी ही मजेदार सी प्रॉपर्टी बताता हूं। और क्या है वो प्रॉपर्टी, उसके लिए हमें चाहिए एक पेपर। ये देखिए, ये रहा एक पेपर। जल्दी से एक पेपर ले लीजिए, जल्दी से एक पेज ले लीजिए, जल्दी से जल्दी ले लो। अब क्या करना है, आपको इसे रोल करना है, आपको इसे रोल करना है कुछ इस कदर से। एक ट्यूब के फॉर्म में इसे रोल कर लीजिए। और अब इस ट्यूब से आप जहां पर भी आपके रूम में बल्ब लगा हुआ है, जो भी light सोर्स है, उसे देखिए। जैसा कि मैं देख रहा हूं, ये देखो, मैं पहले आप लोगों को देख रहा हूं और फिर मैं देख रहा हूं light सोर्स को। तो मुझे इस ट्यूब में से वो light सोर्स बहुत ही इजीली दिखाई दे रहा है, आप लोगों को भी दिखाई दे रहा होगा। अब क्या करना है, इसी ट्यूब को थोड़ा सा बेंड कर देना है।
इस ट्यूब को थोड़ा सा बेंड कर दीजिए, ओके, ये ऐसे ऐसे बेंड कर दिया मैंने। अब मैं देख रहा हूं इस ट्यूब में से, अब मैं जब इस ट्यूब में से देखूंगा तो क्या मुझे वो light सोर्स दिखाई देगा? मुझे वो light सोर्स दिखाई नहीं दे रहा है क्योंकि अब जो मेरी ट्यूब है वो बैंड हो गई है। मैंने इसे थोड़ा सा बैंड कर दिया है, देखो मैंने बैंड कर दिया है तो अब वो light सोर्स मुझे दिखाई नहीं दे रहा है। आप लोग भी ट्राई कीजिए, आपको भी वो light सोर्स दिखाई नहीं देगा, जैसे कि यहां पर हो रहा है। देखो बच्चा लोग क्या हो रहा है यहां पर, यहां पर एक बच्चा है और ये एक कैंडल में देख रहा है एक स्ट्रेट पाइप से। तो इस कैंडल से जो light जा रही है वो एक स्ट्रेट पाथ में ट्रेवल करते हुए इस बच्चों की, बच्चे की आंखों तक पहुंच रही है। इसी वजह से ये बच्चा इस कैंडल की फ्लेम को देख पा रहा है। बट यहां पर सेकंड केस में अब क्या हो रहा है, इस कैंडल से जो फ्लेम जा रही है वो जा रही है और इस ट्यूब में यहां पर जाके रुक जा रही है। अब यहां पर जाके रुक गई तो बच्चे को ये फ्लेम दिखाई नहीं देगी क्योंकि वो light उसकी आंखों तक नहीं पहुंच रही है। और ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि बच्चा लोग light की एक प्रॉपर्टी होती है और वो ये कहती है कि light हमेशा ही स्ट्रेट लाइन में ट्रैवल करता है। Light जो है हमेशा स्ट्रेट लाइन में ही ट्रैवल करती है। ये एक बहुत ही मस्त और हम कहें तो अमेजिंग प्रॉपर्टी है light की। आप लोगों ने कभी भी टॉर्च ऑन किया होगा तो क्या ऐसा होता है, टॉर्च हमने यहां ऑन किया और टॉर्च से light जाके टर्न होके यहां पर चीजें हमें दिखाई दें, क्या ऐसा होता है? नहीं होता है। हम टॉर्च ऑन करते हैं तो वहां से जो light निकलती है वो सीधे जाती है और वहां पर जो ऑब्जेक्ट होता है उस पर फोकस करती है। कभी ऐसा नहीं होता कि टॉर्च ऑन किया light यहां चली गई, light यहां चली गई, वो फैलती नहीं है, वो हमेशा एक स्ट्रेट लाइन में ही ट्रैवल करती है। तो ये बातें भी हमें पता चल गई किसके बारे में, light के बारे में। तो चलिए अब मैं बात करता हूं कि अगर हमें पिक्चर्स लेना हो तो हम क्या करते हैं। अगर हमें पिक्चर खींचना हो, अगर आप लोगों को मेरी फोटो खींचना हो तो आप लोग क्या करेंगे, आप लोग सिंपल सा कैमरे का इस्तेमाल करेंगे और उस कैमरे की हेल्प से आप मेरी पिक्चर्स फोटो ले लेंगे। बट मैं कहूं कि एक बहुत ही सस्ता सा पिन होल कैमरा भी हम लोग बना सकते हैं और उससे भी हम चीजों को देख सकते हैं। तो आप लोग मानेंगे मेरी बात? नहीं मानेंगे तो चलिए मैं आप लोगों को बना के बताता हूं एक पिन होल कैमरा। क्या होता है पिन होल कैमरा में? हमें एक बॉक्स लेना होता है। कैसा बॉक्स? बड़ा सा बॉक्स। तो बच्चा लोग, आप लोग घरों में जब ऑर्डर करते हैं, शूज ऑर्डर करते हैं, तो शूज का जो बॉक्स होता है सेम वैसा ही बॉक्स लेना है हमें, एक बड़ा सा, और एक लेना है छोटा सा बॉक्स, स्मॉल बॉक्स लेना है। अब ये स्मॉल बॉक्स कुछ ऐसा होना चाहिए कि ये बड़े वाले बॉक्स में अंदर चला जाए और उसमें वो स्लाइड हो सके। ये बड़े वाले बॉक्स में हम इस छोटे वाले बॉक्स को फिट कर दें और छोटा वाला बॉक्स बड़े वाले बॉक्स में आसानी से स्लाइड करना चाहिए। यहां पर आप देख सकते हैं ये क्या है, बिग बॉक्स है और उसके अंदर है स्मॉल बॉक्स, और स्मॉल बॉक्स बिग बॉक्स में आसानी से स्लाइड कर रहा है। अब करना क्या है, बड़े वाले बॉक्स के लास्ट में यानी एक एंड पर हमें एक छोटा सा होल कर देना है।
बड़े वाले बॉक्स में हमने एक छोटा सा होल कर दिया है और छोटे वाले बॉक्स में हम एक स्क्वायर कट लगाएँगे। ये आपको दिख रहा होगा, एक स्क्वायर कट लगाएँगे और उस स्क्वायर कट पर हम क्या करेंगे, एक पेपर चिपका देंगे। वो पेपर जो हमने अभी देखा था, कहां पर देखा था मैं बता रहा हूं आपको, ये वाला, ये जो ट्रेसिंग पेपर है, इसी ट्रेसिंग पेपर को हम इस बॉक्स के ऊपर लगा देंगे। छोटे वाले बॉक्स को हमने एक स्क्वायर कट किया और उसके ऊपर हम ट्रेसिंग पेपर चिपका देंगे। और फिर क्या करेंगे, इस छोटे वाले बॉक्स को बड़े वाले बॉक्स के अंदर हम स्लाइड कर देंगे। ये दिख रहा है, ये बड़े वाले बॉक्स का होल है, बड़े वाले बॉक्स का होल है और ये छोटे वाले बॉक्स का क्या है, ट्रेसिंग पेपर है और इसके अंदर हमने इसे स्लाइड कर दिया। अब ये अंदर चला गया और अब हम इस होल में से देखेंगे तो हमें ऑब्जेक्ट्स दिखाई देंगे, हमें प्रॉपरली दिखाई देंगे, उनकी इमेज बनेगी। ये देखिए यहां पर ये एक पिन होल कैमरा है और यहां पर हमें क्या दिख रहा है, सेकंड एंड पर एक पेड़ है और उस पेड़ की इमेज बनी हुई हमें इस कदर से दिखाई देती है। Pin hole camera is a toy device to study how light travel in a straight line. ये हमें बताता है कि कैसे light जो है वो एक स्ट्रेट लाइन में ट्रेवल करती है, पिन होल कैमरा। अब एक और कैमरा आता था, आ, शायद अभी अभी नहीं आता है, अभी आप लोग थोड़े आ, लेट हो गए हैं हम लोगों के टाइम पर, यानी कुछ सालों पहले कैमरा कैमरा आता था, उस कैमरे में हम लोग देखते थे और ऐसे रील घुमाते थे, रील घुमाते थे, वहां से बहुत सारी इमेजेस जाती थी और बहुत सारी इमेजेस हम लोगों को दिखाई देती थी। तो उसमें भी क्या होता है, एक छोटा सा होल होता है, सेम उसी तरीके से पिन होल कैमरा में होता है, छोटा सा होल होता है, उसमें से हमें देखना होता है एक आंख बंद करके, तो हमें अंदर इमेज दिखाई देती है। Property of the image form by a pin hole camera, यानी पिन होल कैमरा जो हमने बनाया है उसमें इमेज जो बन रही है उस इमेज की क्या-क्या प्रॉपर्टीज होती हैं, तो एक एक करके हम देखते हैं। Image form by a pin hole camera is coloured, जो इमेज बन रही है वो कलर्ड है, और इमेज फॉर्म जो हो रही है वो इन्वर्टेड है, इन्वर्टेड है अपसाइड डाउन, अपसाइड डाउन यानी अगर ऑब्जेक्ट कुछ ऐसा रखा है, ऑब्जेक्ट ऐसा रखा है तो इसकी जो इमेज बनेगी, इसकी इमेज बनेगी कुछ ऐसी बनेगी, अपसाइड डाउन बनेगी, इन्वर्टेड बनेगी। यहां पर देखिए ये ऑब्जेक्ट है बच्चा लोग, और इस ऑब्जेक्ट में एरो कहां पर है, एरो अप है, ऊपर है, और जो इमेज बनेगी इस ऑब्जेक्ट की, उस इमेज में एरो कहां पर बनेगा, नीचे बनेगा, अपसाइड डाउन। अगर ऑब्जेक्ट ऐसा रखा हुआ है तो वो ऐसा बनेगा, आप देख सकते हैं अप का डाउन हो जाएगा, इसे कहते हैं इन्वर्टेड। थर्ड प्रॉपर्टी होती है कि जो इमेज बनती है पिन होल कैमरा से वो स्मॉलर होती है साइज में। आप यहां पर देख सकते हैं ये जो बड़ा सा पेड़ है इसकी छोटी सी इमेज बन रही है यहां पर पिन होल कैमरा में, और देखिए उल्टा बन रहा है, ये पेड़ का अपर पार्ट यहां पर नीचे आ गया है। यानी प्रॉपर्टी क्या होती है, इमेज इन्वर्टेड होती है और जो इमेज बन रही है वो छोटी होती है ऑब्जेक्ट से। तो ये होती है प्रॉपर्टी पिन होल कैमरा से बनने वाले इमेजेस की। अब हम लोग बात करते हैं अगले टॉपिक की जो कि है रिफ्लेक्शन।
अब रिफ्लेक्शन में मैं आप लोगों को एक चीज बताऊं, आप लोगों ने तो किया होगा, मैंने भी किया होगा, बहुत मैंने किया क्या है, मैंने किया है, बहुत किया है, मुझे याद है। क्या होता है, छोटे-छोटे मिरर हम लोग लेते हैं और सुबह के टाइम, सुबह हम लोग लेके बैठ जाते हैं छुट्टी के दिन मिरर, और क्या करते हैं, सन से जो light आती है तो उस मिरर को ऐसे फोकस करते हैं और हमारा जो दोस्त होता है उसके फेस पर हम मिरर को ऐसे ऐसे बार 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 करते हैं और उसके फेस पर बहुत सनलाइट आती है तो वो देख नहीं पाता है, वो ऐसे ऐसे अपनी आंखों को छुपाता है। अब जैसे यहां पर मेरी वॉच पर भी अगर light आए तो मैं क्या करूंगा, इसे ऐसे ऐसे करूंगा तो यहां से light रिफ्लेक्ट होके आपके कहां जाएगी, आंखों में जाएगी और आप उसे प्रॉपरली देख नहीं पाएंगे। इसको दिखाने के लिए मैं क्या करता हूं, तो देखिए यहां पर मैं, आप लोग देख पा रहे होंगे, यहां पर देखिए मैं अपने इस वॉच पर क्या कर रहा हूं, light इंसिडेंट कर रहा हूं और ये light क्या हो रही है, आप लोग देख पा रहे हैं, ये light रिफ्लेक्ट हो रही है, ये light रिफ्लेक्ट हो रही है। ऐसा आप लोगों ने किया है, आप लोगों ने भी किया होगा और हमने भी किया है। तो आपको क्या करना है, एक मिरर लेना है, फोड़ना मत, नहीं तो मिरर फोड़ के कांच का टुकड़ा ले लो और उससे हाथ में लग जाए और ऊपर से मम्मी भी बहुत मारे, तो फोड़ना नहीं है, हमें पूरा ही कांच लेना है छोटा वाला, और उस कांच को क्या करना है, light सोर्स के सामने रखना है। जहां से भी light आ रही है, चाहे वो बल्ब हो, चाहे वो सनलाइट हो, कुछ भी हो, उसके सामने उस मिरर को रखिए, उस मिरर को रखिए और उस मिरर को क्या कीजिए, बार-बार घुमाइए। तो आप देखेंगे उस light सोर्स से light आ रही है मिरर पर, और मिरर को जब आप टर्न कर रहे हैं तो इस मिरर से light कहां पर जा रही है, किसी दूसरी जगह पर जाकर फोकस हो रही है, और आप उसकी पोजीशन चेंज भी कर सकते हैं। इस मिरर की पोजीशन को चेंज करके आप उस light की पोजीशन भी चेंज कर सकते हैं। अब ऐसा क्यों हो रहा है? तो बच्चा लोग, ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि light की एक प्रॉपर्टी होती है, जब कभी भी light किसी रिफ्लेक्टिंग सरफेस या हम कहें किसी स्मूथ सरफेस पर, जब कभी भी light किसी light सोर्स से, जब कभी भी light किसी light सोर्स से किसी स्मूथ सरफेस पर, ये क्या है, ये एक स्मूथ सरफेस है, और इस स्मूथ सरफेस पर अगर light सोर्स से light इंसिडेंट होती है तो क्या होगा, इंसिडेंट होने के बाद वो light सेम मीडियम में, सेम मीडियम में रिफ्लेक्ट हो जाती है, वो light सेम मीडियम में रिफ्लेक्ट हो जाती है। और इसी फिनोमिनन को, इसी प्रोसेस को कहा जाता है रिफ्लेक्शन। light सोर्स से एक light रे आ रही है जो कि एक स्मूथ सरफेस पर इंसिडेंट हो रही है, और इंसिडेंट होने के बाद वो सेम मीडियम में रिफ्लेक्ट बैक हो जाती है, और इस प्रोसेस को कहा जाता है रिफ्लेक्शन। और इस रे को कहा जाता है इंसिडेंट रे, जो कि इंसिडेंट हो रही है। इंसिडेंट मतलब आने वाली रे जो कि आ रही है, आके टकरा रही है। और ये है रिफ्लेक्टेड रे। रिफ्लेक्टेड रे का मतलब जाने वाली रे जो कि टकरा के वापस जा रही है सेम मीडियम में। सेम मीडियम का मतलब है इस मिरर के एक ही साइड, देखो ये क्या है, मिरर बोलिए इसको, आप स्मूथ सरफेस बोलिए, कुछ भी बोलिए। जैसे मेरे वॉच में ऊपर क्या लगा है, ग्लास लगा है, ये फिर रिफ्लेक्शन कर रहा था क्योंकि इस पर light रे आ रही थी और टकरा के सेम उसी साइड वापस जा रही थी। देखो light सोर्स से light आ रही है जिसे हम इंसिडेंट रे कहते हैं, और आ रही है, टकराने के बाद वो उसी डायरेक्शन में वापस जा रही है, तो उसे हम रिफ्लेक्टेड रे कहेंगे। और इस फिनोमिनन को कहा जाता है रिफ्लेक्शन ऑफ light. ठीक है, और ये सरफेस कैसी होनी चाहिए, ये सरफेस होनी चाहिए स्मूथ होनी चाहिए, स्मूथ। अब स्मूथ सरफेस क्या हो सकता है, तो वो पानी हो सकता है, वो कोई चिकनी टाइल्स हो सकती है, वो मिरर हो सकता है। मिरर, हाँ वही मिरर जिसमें हम अपने चेहरे को देखते हैं। ये देखिए, ये भी क्या है, ग्लास है, ये भी एक स्मूथ सरफेस है, तो यहां से भी रिफ्लेक्शन हो जा रहा था। ठीक है बच्चा लोग, अब यहां पर देखिए टॉर्च आ रहा है, टॉर्च आ रहा है और क्या किया गया है, एक स्पंज है, स्पंज है ये, या हम कहें कि एक कोई, आ, सरफेस है, एक सरफेस है, उस सरफेस पर हमने क्या किया है, इसको रख लिया है। ठीक है, ये एक सरफेस है, इस सरफेस पर हमने रख लिया है एक कॉन्ग, इस सरफेस पर हमने एक कॉम रखा है, आपको दिख रहा होगा ये कॉम, कंघी, अरे कॉम यानी कंघी जिससे बाल हम लोग अपने ठीक करते हैं। हमने क्या किया है, इस सरफेस पर एक कंघी रख ली है, एक कॉम रख लिया है, और इस कॉम्ब पर एक light सोर्स से यानी एक टॉर्च से क्या कर रहे हैं हम, light को इंसिडेंट कर रहे हैं। एक light सोर्स से light को इंसिडेंट कर रहे हैं और आप देख सकते हैं ये light आ रही है, तो ये कैसे आ रही है, एक स्ट्रेट लाइन में आ रही है। यानी यहां पर आपको बहुत सारी चीजें देखने को मिल गई। ये light सोर्स कैसा है, ये ल्यूमिनस है, ये टॉर्च एक ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट है और उससे जो light आ रही है वो कैसे आ रही है, एक स्ट्रेट लाइन में ट्रेवल कर रही है। इससे आने वाली लाइन एक स्ट्रेट लाइन में ट्रेवल कर रही है। आपको दिख रहा होगा स्ट्रेट लाइन, दिख रहा है कि नहीं, जल्दी बताओ। अरे दिख रहा है ना, बहुत अच्छी बात है। स्ट्रेट लाइन में ट्रेवल करते हुए आ रही है और जैसे ही ये light इस कॉम्ब पर पड़ी, तो कॉम्ब क्या है, एक ओपेक ऑब्जेक्ट है। ये कॉम्ब एक ओपेक ऑब्जेक्ट है और ओपेक ऑब्जेक्ट है, इसलिए इस कॉम्ब ने क्या किया, इस light को ब्लॉक कर दिया, ब्लॉक कर दिया। और ब्लॉक करने की वजह से जितना पार्ट light को ब्लॉक कर रहा था उस पार्ट का क्या बन रहा है, डार्क इमेज बन रही है, ब्लैक कलर की इमेज बन रही है। तो आप देख सकते हैं ये इमेज बन गई और इसे क्या कहेंगे हम, इसे कहेंगे शैडो, इसे हम कहेंगे शैडो। तो इस कॉम्ब की क्या बन गई, शैडो। अब हमने इसी कॉम्ब के सामने रख दिया है एक मिरर, एक मिरर रख दिया है जिस मिरर में हम लोग अपना चेहरा देखते हैं। और ये मिरर कैसा होता है, ये मिरर एक स्मूथ सरफेस है और इस मिरर का पिछला वाला जो पार्ट है वो पॉलिश्ड होता है और आगे वाला पार्ट बहुत स्मूथ होता है।
तो जब यहाँ से light आ रही है इस कॉम्ब पर, इस कॉम्ब ने क्या किया, ओपेक ऑब्जेक्ट है तो light को ब्लॉक किया तो इसका शैडो बन गया, और वही light आगे जा रही है इस मिरर पर, इस मिरर पर, और ये मिरर क्या करेगा, उस light को रिफ्लेक्ट करके सेम मीडियम में, यानी जहाँ से light आ रही है उसी साइड light को वो भेज देगा। तो यहाँ से light आ रही थी, इस मिरर मिरर ने क्या किया, light को भेज दिया रिफ्लेक्शन के बाद, इसने light को रिफ्लेक्शन के बाद भेज दिया, आप देख सकते हैं इस डायरेक्शन में, और रिफ्लेक्शन के बाद भेज दिया तो आप देख सकते हैं कॉम्ब के कितने सारी चीजें बन गई। यहाँ से कॉम्ब आ रहा था, यहाँ से रिफ्लेक्शन हो गया। अब आपको इस टाइप का पैटर्न देखने को मिल रहा है, इस टाइप का पैटर्न। और ये क्यों बन रहा है, ये बन रहा है due to the reflection of light, क्योंकि यहाँ से जो light आ रही है मिरर पे गई और वो रिफ्लेक्ट होके अब इस टाइप का पैटर्न बना रही है। अब आप ये खुद भी करके देखना है, आपको ये एक्टिविटी ट्राई करना है, ये वाली चीज आप लोगों को ट्राई करना है। रिफ्लेक्शन समझ में आ गया? रिफ्लेक्शन क्या होता है? किसी light सोर्स से light रे का आना, किसी स्मूथ सरफेस पर टकराना और टकराने के बाद सेम उसी मीडियम में वापस हो जाना कहलाता है रिफ्लेक्शन। जो light रे आती है वो कहलाती है इंसिडेंट रे, और जो रिफ्लेक्ट होके वापस जाती है वो कहलाती है रिफ्लेक्टेड रे। और इस प्रोसेस को कहा जाता है reflection. When light falls on a mirror, when light falls on a mirror, it is bounced back. The bouncing back of light is called reflection. देखिए बच्चा लोग, यहाँ पर light रे आके टकरा रही है और टकरा के वापस बाउंस बैक हो जा रही है। जैसे हम लोग बॉल के साथ करते हैं, बॉल को हम वॉल पर मारते हैं, दीवार पर मारते हैं, तो क्या होता है, दीवार पर बॉल जाके टकराती है और वापस टकरा के उसी डायरेक्शन में आ जाती है वापस। जैसे मैंने बॉल को मारा, वो जाके टकराई और सेम उसी डायरेक्शन में वापस आ गई, तो वो बाउंस बैक हो रही है। Light भी क्या करती है, बाउंस बैक हो रही है, पर कहाँ से, इस स्मूथ सरफेस से। तो इस प्रोसेस को कहा जाता है रिफ्लेक्शन। अब ये जो रिफ्लेक्शन है इसके बारे में डिटेल में, light के बारे में डिटेल में हम लोग हायर क्लासेस में पढ़ेंगे। जब आप लोग क्लास टेंथ में आएँगे, क्लास एट्थ में आएँगे, जब आप लोग क्लास ट्वेल्थ में आएँगे, तो और डिटेल में हम इनके बारे में चीजों को पढ़ते जाएँगे, जानते जाएँगे। तो ये सारी चीजें मैंने आप लोगों को पढ़ा दी। मैंने आपको light पढ़ाया, ल्यूमिनस नॉन ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट पढ़ाया, शैडो पढ़ाया, मैंने आपको पिन होल कैमरा पढ़ाया और मैंने आप लोगों को पढ़ाया रिफ्लेक्शन। अब मेरी बारी, मैं आप लोगों को कुछ होमवर्क दे रहा हूँ। आपको ये सारे काम करने हैं घर पर। क्या करना है आपको, रिफ्लेक्शन पैटर्न की स्टडी करना है। आपको एक प्लेन मिरर लेना है, एक कॉम्ब लेना है और एक टॉर्च लेना है, यानी यही वाला आपको पूरा सेटअप करना है और देखना है कि क्या ऐसा फॉर्मेशन हो रहा है या नहीं। और ऐसा करने के बाद आप लोग बताएँगे भी कमेंट सेक्शन में कि हाँ हमने ये ट्राई किया था और ऐसा हमें देखने को मिला। उसके बाद आपको एक पिन होल कैमरा बनाना है। इसके लिए आपको शूज बॉक्स चाहिए, दो बॉक्स छोटे-छोटे से, और आप उनकी हेल्प से कर सकते हैं।
फिर आपको यह भी बताना है कि transparent, translucent and opaque object क्या हैं, ये सारे क्या हैं। आप अपने दोस्तों के साथ मिलके ये कीजिए। आप लोग ट्रांसपेरेंट एक ऑब्जेक्ट की लिस्ट बनाइए कि कौन-कौन से ऑब्जेक्ट ट्रांसपेरेंट हैं, कौन-कौन से ऑब्जेक्ट ट्रांसल्यूसेंट हैं और कौन-कौन से ऑब्जेक्ट ओपेक हैं। तो आपको ये लिस्ट बनानी है ट्रांसपेरेंट ऑब्जेक्ट की, ट्रांसल्यूसेंट ऑब्जेक्ट की और ओपेक ऑब्जेक्ट की लिस्ट बनानी है, और ये हमें भी बताना है और बाकी सारे बच्चों को भी बताना है, जिससे कि आपका भी फायदा हो और बाकी सारे बच्चों का भी फायदा हो। तो चैम्प्स, आज की क्लास इत-, यहीं पर करते हैं खत्म। आप लोगों को मैंने सारी चीजें पढ़ा दी हैं जितनी भी जरूरत थी, पूरा चैप्टर हम लोगों ने कर लिया है कवर, जिस चैप्टर का नाम था light, शैडो एंड रिफ्लेक्शन। तो चैम्प्स, कैसा लगा आप लोगों को पूरा चैप्टर पढ़ के, मजा आया कि नहीं, चीजें समझ में आई कि नहीं, ये जरूर बताइएगा। और मिलेंगे हम लोग बहुत जल्द अगले चैप्टर के साथ। तब तक पढ़ते रहिए, मस्ती करते रहिए, अपना ख्याल रखिए और वो सारे काम करिए जिसमें आपको मजा आए। चलिए मिलते हैं बहुत जल्द। Tata, bye bye and thank you.